देखे कंचन लगातर बहराइच के महसी इलाके में आदम खुर बेडियों का आतंक बना हुआ है जिसके चलते वो अब दोबारा से जानलेवा हमला करते हुए नजार आ रहा है आज लगातर दूसरा दिन है जब बीती रात को इन बेडियों ने दो गाओं में हमला किया और पर अटैक किया ये अटैक करीब 12 बजे रात में हुआ है और उसके बाद एक जो गरेट ही गुर्दत तसी पूरवा है वहां पर एक अंजली नाम की मासूम पर हत्या कर हमला कर उसे मौत के घाट उतार दिया है जिसके चलते पूरे इलाके में दैसत है इस वक्त हम बात करें इनके परजनों से क्योंकि आप देख सकते हैं कि पहले इनको प्रात्मिक स्वास के इन में भरती कर आए गया था हालत गंबिर होने के बाद इनके जिलास पताल में भरती कर आए इस वक्त हमारे साथ इनके पुत्र मौज़ुद है क्या नाम है आप कहां के रहने वाले मेरा मनसा राम है हमारा घर ग्राम बारा भी घाट आखला खोटिया थाना अर्दी के रहने वाजी यह पूरी घटना कैसे हुई कब हुई और कहा थे आप लोग क्यों सब्सक्राइब मेरी माता जी घर में सो रही थी उनको बातरूम में पेषाब लगा तो बाहन्यघि-वर दरवाज़ा खोला इसके बाद उसको बंद किया तो बंद करने में होडा थोड़ा जाही पर दोड़े और थोड़ी दूर पर सो रहे हैं तो हम बाद में पहुंचे वहां तो फोड़ मतायागा तक तो जैसे कि आपने सुना कि जो भेडिया है वो कमजोड दारवाजे का फाइदा उठा कर यहां पर पहुंचा था माता जी कैसे ये पूरा घटना हुआ कब भेडिया आया था ज़ड़ा जड़ाम दे पनले में एक पनला तो राजा खुल गया एक नहीं खुला भेडिया नट्टी नाम दिया फीच का भाहल नया डार दिया तब थोड़ा जब धीना परा तब हम चिल लाई पही तब परोसियों नहीं दोड़ों इसको लड़की के मुझी भूरा जा जैसा की कंचेन आपने सुना कि ये माता जी बता रही है कि ये देर रात घर से बाहर निकली थी पेसाब करने के लिए उसके बाद इन्हों ने दरवाजा बंद किया लेकिन इनका दरवाजा कमजोर था जिसके चलते कुछी देर बाद ये भेडिया घर में इंटर किया और सीधे इनकी गरदन पर अटेक किया जब इन्हों ने बचने के लिए वहाँ पर सोर मचाया तब जाकर वो वहाँ से भागा इस बेडिये का सबसे पहला टार्गेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ मासूम बच्चे हैं यही कारण है कि करीब 11 से 12 के बीच में इस हमले के बाद 4 बजे दूसरे गाउं गरेठी गुर्दत सिंगपूर पहे में ये हमला किया गया कि कंचन जहां बीते कई दिनों से वनवभाग युद दस्तर पर पूरे इलाके को उसने कॉड़न आफ किया था गेरबंदी की थी और वहाँ पर सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा था लेकिन बीते रवीवार को कहीं न कहीं वनवभाग कि इस ऑपरेशन में भी काफी धिलाई देखने को मिली लगातार हम लोगों ने अधिकारियों से समपर किया तो उनका ये कहना था कि ह हम जरूर एक नई रणनीत के साथ दोबारा प्रयास करेंगे लेकिन कहीं उनका उपरेशन सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन दिखा नहीं लेकिन जिसके बाद जब ये घटना हुई है तो यकीनन वनवभाग एक बार फिर से उस इलाके में पहुंचा है वहाँ पर एक बार जुद दस्तर पर इस भेडिये को ट्रेक करने की कोशिश की जा रही है क्योंकि थर्मल जो ड्रोन कैमरे है उनके द्वरा स्कैन किये जाने के बावजूद बार बार भेडिये का वनवभाग के घेरे से निकल जाना कहीं न कहीं चिंता का सबब है और दैसत का भी सबब है क्य लेकिन ये कोई आसान टास्क नहीं है इसको गंबीरता से करना होगा और अगर ये नहीं किया जाएगा तो इसी तरह हमले और मौतो का सिल्चला जारी रह सकता है जिसको देखके हुए क्योंकि एक बार फिर आज जो हमला हुआ है उसमें दस्वी मौत ये हुई है बेडिये के ह हमले से जिसको लेकर कहीं न कहीं प्रेशाशन और विन भाग के भी हाथ पर फूले हैं और अब एक बार उमीद जताई जा रही है कि आपसे कुछ दिर बाद वो संबद्धित आलाखे में जाकर फिर और अब अब आपने जान का रही है यह घटना खेर निया टैपरा की है तो टैपरा में घायल किया है तो उस महिला का इलाज चल रहा है उसका यह रहता है कि 5-6 दिन के बाद वो अपनी एक्टिविटी शुरू करता है तो इस वज़े से वो अलग गाओं है तो इसमें अभियान में सबसे ज़्यादा दिक्कत यह आ रही है कि हर बार एक नया शिश भी कर रहा है मुझे जल्दी उमीद है कि बागी भी पकड़ लिये जाएगा कि बाद दूप तो लग्वर्णाइऑ इसस भी है जाएगान वाओं जाम अबसे तो इसमें अबसे च्क यह आएगाँ विया ख़वाओंञार ओववाववववावववववववववववववर्याद इसे च्छ आफ पाल्प में कि वर भी इसस में विवववववववभ प्रवेश में लड़ी कर दोर्वेश भी मुद्च भी। राई, राई 만들어 ही के जो हे looking जूंबर में राई! मुदर भू थे याथ बसे नहीं जदे गये को अचे nawりました प्रदीन की पीक्षें बाई बस्फेयराक हुआ वाई पाले के वाई जड़नी के वाई पाले का को राउत आप राइख दो का शेеб", कर दो, कर दो, कर दो कर दो, कर दो, कर दो खखर। कर दो पो